ग्रहमंत्री डॉक्टर नरुत्तम मश्रा ने कमलनाथ पर एक बार फिर्टिप्पिणी की है। ग्रहमंत्री ने कहा कि कमलनाथ जी कोन के छोटे भाई ने इसकदर चक्रिवी में फसा रखा है, जिसकदर अभी मन्यू भी चक्रिवी में नहीं फसा होगा। साथ ही उन्होंने गहलो सरकार के पुराने बजट पेश करने पर कहा कि भले ही राजिस्थान में मुख्यमंतरी गहलोथ हो लेकिन पाइलेट कोई और ही है मधिप्रदेश में सत्ता पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर छीटा कसी से बाज नहीं आ रहे हैं गुरू मुख्यमंतरी और वर्तमान मुख्यमंतरी में ज़बानी जंग तो चली रही थी अब साथ ही मधिप्रदेश के घ्रह मंतरी डॉक्टर नरूट्तर मिश्रा भी कमलनाथ पर वार करने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं नरुत्ते मिर्शा ने कहा कि कमलनाज जी को कॉंग्रिस ने इसकदर फसा रखा है ऐसे तो अभिमन्यू को भी चक्रुवियू में नहीं फसाया गया था हर कदम पर कमलनाज जी के छोटे भाई का गुरुप है जो चाइनीज माला लिये उनके स्वागत में तयार रहता है इसकदर फसा लिया है कमलनाज जी को कि अभिमन्यू भी नहीं फसा होगा चक्रुवियू हर कदम पर उनके छोटे भाई का जो गुट है वो चाइनीज माला लिये कमलनाज का स्वागत करने को तयार रहता है ग्रह मंत्री ने राजिस्थान सरकार के बजट पर बोला कि अशोग गैलोत ने जैसे पिछले साल के पुराने बजट को ही नया बजट बना कर पेश किया है उससे लगता है कि मुखी मंत्री चाहे गैलोत हो लेकिन पाइलेट कोई और ही है हर बजट के बाद बिबख्चों से पुरानी बोतल में नई शराब अक्सर कहता सुना गया है यह पहली बार हुआ है कि पुराने बजट को नई फाइल में पेश किया गया है इससे समझ में आता है कि सीम की सीट पर भले यह सो गहले थों पर पाइलेट कोई और है हम करते हैं सत्य का अनुवेशां तखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नियूज